मैं हूँ अविशिक बारेट और आप इस वक्त विंडो पर मेरे साथ हमारा स्पेशल सेग्मेंट किस्सा कहानी देख रहे हैं अगर आप हवाई जहाज में यात्रा कर रहे हों और आपके चहेते फिल्म स्टार की अनपिक्षित उपस्तिती आपको वगल की सीट पर मिल जाये तो ऐसा ही कुछ हुआ था उस दिन एक आम फ्लाइट रन्वे से उडान भर चुकी थी पर आप इस फ्लाइट को इस किस्ते के अंत तक आम नहीं कहपाएंगे फ्लाइट में बैठें लोगों को जब ये बदा चला कि फ्लाइट में उनके साथ सूपस्टार प्रेजिडी किंग दिलिप कुमार भी सावार है तो अचानक हवा में एक तूफान सा खड़ा हो गया लोग उने करीम से देखना चाते थे वो उनके उटोग्राफ चाते थे उनसे बातने करना चाते थे खहरियत थी कि वो सेलफी का जवाना नहीं था ये बिलकुल ठीक भी था क्योंकि देश का सबसे बड़ा सूपस्टार अचानक टेलिविजन से निकल कर आपकी बगल की सीट पर बैठा आपको मिल जाए तो ये आपको बदहवास कर सकता है दिलिप कुमार भी सबको ओटोग्राफ देने लगे अपने चाहने वालों से बात करने लगे फ़र इस पूरे माहौल में बार बार उनकी नजर एक आदमी को देख रही थी जिसे उनकी उपस्तिती से कोई फर्क ही नहीं पड़ा था उस आदमी के हिसाब से कोई हंगामन ही बर्पा था दिलिप कुमार हैरान थे कि वो भारत के सबसे बड़े आविनेता है और कोई उनसे मूँ फेरे बैठा एरक्राफ्ट की घड़की के पास कुछ सकात जम्म मश्रूफ है ये बात दिलिप कुमार को उस आदमी की नजर में अपने मामूले होने का एसास करवा रही थी ये उस सिनेमाई गुरूर जो उनमें उनके चाहने वाले करोडों लोगों ने भर दिया था उसे बैचेन कर रही थी दिलिप जानना चाहते थे कि मैं दिलिप कुमार हूँ हर कोई यहां मेरे ओटोग्राफ चाता है और कौन है जिसे मेरे यहां होने से रत्ती भर भी फर्क नहीं पड़ रहा उनका इंसानी दम मचल उठा था अपनी तोहीन पर दिलिप कुमार ने अपनी आत्मका था दी सबस्टेंस एंड दी शेडो में इस घटना को कुछ यू लिखा है बात उन दिनों की है जब मैं अपने करियर के शिखर पर था लग भग लग भग पूरा भारत मेरी शकल से वाकिफ था एक बार मैं हवाई जहाज से सफर कर रहा मेरी बगल में बैठे हुए विक्ती जो थोड़े बुजूर्ग थे वो सादा सिंपल पैंट शट पैने थे और सामान परिवार के विक्ती लग रहे थे वहाँ बैठे सारे लोगों की नजर मुझ पर थी लेकिन वो विक्ती मेरी तरफ देख भी नहीं रहा था वो आराम से की तरफ देख कर थोड़ा हसा फिर वो भी हसा दीरे दीरे बात शुरू हुई मैंने उस विक्ती से पूछा क्या आप फिल्में देखते हैं वो विक्ती बोला हाँ पर कभी कभी बहुत सालों पहले मैंने फिल्में देखी थी मैंने बताया कि मैं फिल्मों ही में काम करता हू वो विकتि बोला ओ बहुत अच्छा आप क्या करते हैं फिल्मों में याने कहा मैं फिल्मों में एक एक्टर हो इस बात पर भी उसने तारीफ की वो बोला वाह क्या बात है मैंने उसे अभी तक अपना नाम नहीं बताया था लेकिन वो विक्ती अभी भी दूसरे लोगों की तरह मुझे नहीं देख रहा था जब यात्रा समाप्त हुई तो मुझसे रहा नहीं गया मैंने उस विक्ती को अपने बारे में बताने के उद्धिश्य से हाथ मिलाया और कहा माई नेम इस दिलिप कुमार उस विक्ती ने हसते वे मुझसे हाथ मिलाया और बोला थैंक यू सर आएम जी आडी टाठा आधुनिक भारत की और द्योगिक प्रगती के जनक जहांगी रतंजी दादा भाई टाठा वही इनसान जिसने भारत में स्पाथ, एंजिनेरिंग, होटल, एरवेज और दूसरे उद्धियोगों को उनकी बुलंदियों पर पहुँचाया जियाडी टाठा का जन्म 29 जुलाई 1904 में पेरस में हुआ था वह अपने पिता रतंजी दादा भाई टाठा और माता सुजैन ब्रियरे की दूसरी संतान थे उनके पिता रतंजी टाठा जमशिजी टाठा के चचेरे भाई थे उनकी माँ फ्रांस की रहने वाली थी इसलिए उनका ज़्यादा तर बचपन फ्रांस ही में पिता फ्रांस के बाद मुंबई आकर उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई की कैथेड्रल और जॉन कॉन आन स्कूल मुंबई से पढ़ाई के बाद उन्होंने कैंब्रीज यूनिवसिटी से एंजिनेरिंग के पढ़ाई की जियार्डी टाटा भारत के पहले लाइसेंसधारी पाइलिट भी थे उनसे पहले कोई भी भारती ये लाइसेंसधारी एरक्राफ्ट पाइलिट नहीं था हिंदोस्तान जियार्डी टाटा ने 1929 में सेना में जाने की चाहत में कमर्शिल पाइलिट बनने की ट्रेनिंग ले शुरुआत करने की वजय से ही उन्हें देश की विमान सेवा का पिता भी कहा जाता है दिलिप साहब ने जी आडी टाटा को अपना नाम बताया और जी आडी टाटा ने उन्हें अपना नाम बताया जैसे ही दिलिप कुमार को उनका नाम पता चला वो सन रह गया दिलिप कुमा किसी को कम मता किया और हमेशा बिनम्र बने रही आज की कहानी अपने साथ में सबी के लिए प्रेड़ना छोड़े जा रही है लेकिन हम आप से जो हमारी रोजमर्रा की तरखास्त है जो हम आप से हमेशा करते हैं वो करेंगे कि आपको हमारा चैल सब्सक्राइब करना है विल आइकन को प्रेस करना है ताकि कोई खबर, कोई किस्सा, कोई कहानी आपसे छूटेना सब आपको तैस समय पर मिल जाया करें अगर आप यह हमारी कहानी फेस्बूक पेज पर देख रहे हैं कि आपको तैस समय पर मिल जापसे छोटेना